Hello children, today we shall start our chapter 24 Our Urban Government, हमारी शहरी सरकार। We all know that the city life and the village life are quite different from each other. हम सभी जानते हैं कि शहरी जीवन और ग्रामीण जीवन, सिटी लाइफ और विलेज लाइफ, ये एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। The cities are more populated than the villages. जो शहर हैं वो गाँव से ज़्यादा जनसंख्या वाले हैं, यानी शहरों में ज़्यादा लोग रहते हैं गाँव की बजाय। As a result, those who have to look after the management of the cities have to make adequate provision for drinking water, electricity, transport, healthcare centers, hospital, etc. इसी के परिणाम स्वरूप जो भी शहरों का प्रबंधन देखते हैं उनको बहुत ज़्यादा मात्रा में पर्याप्त प्रावधान करने पड़ेंगे पीने की पानी के लिए, बिजली के लिए, यातायात के लिए, स्वास्थ्य देखभाल केंद्रों के लिए, अस्पताल आदि के लिए। In addition to the above, there are big markets, mills and production centers in the cities. ऊपर दिए गए जो प्रावधान है उनके अलावा बड़े-बड़े बाजार हैं, मिल्स हैं और उत्पादन केंद्र है शहरों में। More and more people are migrating from the rural to urban areas, making cities overcrowded. ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग हैं वो प्रवास कर रहे हैं, ग्रामीण क्षेत्रों को छोड़कर शहरी क्षेत्रों में जा रहे हैं और शहरों को बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला बना रहे हैं, यानी ज़्यादा से ज़्यादा लोग गाँवों को छोड़कर शहरों की तरफ जा रहे हैं। This leads to greater strain on the provision of the civic amenities. इसी की वजह से जो नागरिक सुविधाएँ होती हैं उनके ऊपर बहुत भारी दबाव पड़ रहा है। The responsibility of providing the amenities and their maintenance is entrusted to the urban self governing bodies. इन सभी सुविधाओं की जिम्मेदारी और उनका रख रखाव जो है वो शहरी स्वशासन निकायों को सौंपी गई है। सेल्फ अर्बन सेल्फ गवर्निंग की बॉडीज की ड्यूटी होती है ये सभी सुविधाएँ प्रदान करना। It would be useful to study how these bodies are composed and how they perform their various function. ये बहुत ही अच्छा रहेगा अध्ययन करना कि कैसे ये निकाय बनते हैं, कैसे इन निकायों की रचना होती है और कैसे ये अपना, अपने जो अलग-अलग फंक्शंस हैं कार्य करते हैं। The 74th Amendment Act of 1992 has provided three types of urban local bodies. चौहत्तरवां जो सुधार एक्ट था उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ, उसमें तीन प्रकार की जो शहरी, शहरी स्थानीय निकाय दिए गए हैं। They are nagar panchayat for semi urban areas which are gradually developing into cities. ये हैं Next sorry municipal council और नगर परिषद for cities with population between twenty thousand to ten lakhs and municipal corporation for big cities like Delhi, Mumbai, Chennai, Kolkata, Kanpur etcetera where the population is more than ten lakhs. ये हैं सबसे पहले नगर पंचायत, जो सेमी अर्बन एरिया के लिए होती है, वो क्षेत्र जो अभी शहर नहीं बने हैं, मतलब थोड़े ही शहर वाला हिस्सा है जिनका, और ये धीरे धीरे शहरों में विकसित हो रहे हैं, उन, उन स्थानों पर तो होती है नगर पंचायत। और फिर होती है नगर परिषद या नगर समिति, उन शहरों के लिए जिनकी जनसंख्या बीस हजार से लेकर दस लाख तक होती है। फिर आती है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, ये बड़े शहरों के लिए होती है, जैसे कि दिल्ली, बम्बई, चेन्नई, कोलकाता, कानपुर आदि के लिए, जहाँ की जनसंख्या दस लाख से ज़्यादा होती है। The urban local bodies popularly known as municipalities are elected by the people directly through regular elections. जो शहरी स्थानीय निकाय होते हैं, जिनको हम नगरपालिकाओं के नाम से जाने जाते हैं, जानते हैं, वो ये लोगों द्वारा चुने जाते हैं सीधे, जो उनके नियमित रूप से जो चुनाव होते हैं उनके द्वारा उनको चुना जाता है। Members elected in this way are called municipal councillor. और जो सदस्य इस तरीके से चुने जाते हैं उन्हें कहते हैं नगर, नगरीय सलाहकार। Each city is divided into wards, और हर शहर को वार्ड्स में बांटा गया है, वार्ड में बटे हुए हैं हर शहर। The number of wards depends upon the population of a particular city और टाउन। और जो वार्ड होते हैं उनकी जो संख्या होती है वो उस शहर या कस्बे की जो जनसंख्या होती है उसके ऊपर निर्भर करती है। जितनी जनसंख्या होगी उसके अकॉर्डिंग ही वार्ड होंगे। If a city has a large population then the number of wards is more. अगर किसी शहर की जनसंख्या बहुत ज़्यादा होती है तो जो वार्ड की जो संख्या होगी वो ज़्यादा होती है। The voters elect one representative from each ward for a period of five years. मतदाता जो होते हैं वो एक प्रतिनिधि को चुनते हैं प्रत्येक वार्ड से पाँच साल के लिए। The age to become a member can not be less than twenty one years.
इसका सदस्य बनने के लिए जो उम्र होती है वो 21 साल से कम नहीं हो सकती। Some wards are reserve for schedule caste, schedule tribes and other backward classes. कुछ जो वार्ड होते हैं, कुछ जो वार्ड हैं वो आरक्षित कर दिए जाते हैं अनुसूचित जाति के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए और दूसरी जो बैकवर्ड क्लास है उनके लिए। One third seats in each municipality are reserve for women. One third, एक तिहाई जो सीट होती है वो प्रत्येक नगर पालिका में महिलाओं के लिए आरक्षित होती है। जैसे कि मान लो नब्बे सीट है तो नब्बे का एक तिहाई थर्टी सीट जो होंगी वो महिलाओं के लिए होंगी। फर्स्ट हम पढ़ेंगे नगर panchayat. Towns which are smaller than a city but bigger than bigger than a village have nagar panchayats. कस्बे जो शहर से तो छोटे होते हैं और गाँव से बड़े होते हैं, वहाँ पर होती है नगर panchayat. It is the smallest local body in urban areas. ये शहरी क्षेत्रों में सबसे छोटी शहरी स्थानीय निकाय होती है। The number of members depends upon the population of the town. और जो सदस्यों की संख्या होती है वो उस कस्बे की जनसंख्या पर निर्भर करती है। The chairperson of a nagar panchayat is elected sorry is elected directly by the people and the vice chairperson is elected by the members themselves. जो चेयरपर्सन होता है, मुख्य व्यक्ति जो होता है नगर पंचायत का, वो सीधा लोगों द्वारा चुना जाता है और जो उप चेयरपर्सन होता है वो जो इसके सदस्य होते हैं वे स्वयं ही इसको चुनते हैं। नेक्स्ट फंक्शन, नगर पंचायत क्या कार्य करती है वो यहाँ पर दिए हुए हैं। The prime function of nagar panchayat are, nagar panchayat के जो प्रमुख कार्य हैं वो हैं इस प्रकार। To solve local problems and to provide better living condition. जो भी स्थानीय समस्याएं होती हैं उनको सुलझाना, उनका हल निकालना और लोगों को अच्छे जीवन जीने की स्थितियां प्रदान करना, यानी बिजली, पानी सभी की सुविधाएं देना। To provide civic amenities like water and electricity, और लोगों को नागरिक सुविधाएं जैसे पानी, बिजली आदि की सुविधाएं प्रदान करना, ये सारा नगर पंचायत का काम होता है। To ensure sanitation, hygiene and health care facilities. नगर पंचायत का काम ये भी होता है कि स्वच्छता सुनिश्चित करे कि साफ सफाई है या नहीं, स्वास्थ्य सेवाओं की सुविधाएं हैं या नहीं, ये सारी चीज़ें नगर पंचायत का ही काम होता है देखना। स्वच्छता, सफाई, स्वास्थ्य संबंधी सेवाएं। To maintain parks, primary schools and public buildings.
पार्क और जो प्राथमिक स्कूल होते हैं वो, और जो पब्लिक बिल्डिंग हो गई जैसे अस्पताल, आंगनवाड़ी सेंटर आदि जो हो गए, उन सब का रख रखाव ध्यान रखना। To keep record of birth and death, जन्म और मृत्यु का रिकॉर्ड रखना, ये सारे काम नगर पंचायत का ही होता है। सोर्सेज ऑफ इनकम, अब ये है कि नगर पंचायत की इनकम, उसको पैसे कहाँ से मिलते हैं। ये a nagar panchayat gets funds through taxes like water tax, octroi, house tax, vehicle tax, building tax and rent from municipal buildings and properties. नगर पंचायत को फंड मिलते हैं जो कर उसने लगा रखे हैं, जैसे पानी के ऊपर कर, ऑक्ट्रॉय। ऑक्ट्रॉय एक ऐसा टैक्स होता है जब कोई भी बाहर से भरा हुआ ट्रक, माल से भरा हुआ ट्रक, सामान से भरा हुआ ट्रक या कुछ भी ट्रक वगैरह जो भी हैं, दूसरे डिस्ट्रिक्ट में, दूसरे शहर में प्रवेश करते हैं तो उनके ऊपर कुछ टैक्स लगता है, वो वाला ऑक्ट्रॉय टैक्स। घर के ऊपर जो टैक्स, जहाँ पर भी घर होते हैं शहरों में, फिर उनके ऊपर टैक्स लगा होता है, वो व्हीकल, वाहन टैक्स, वाहनों के ऊपर टैक्स लगाना, ये उससे कमाई होती है नगर पंचायत की। बिल्डिंग टैक्स, इमारतों के ऊपर जो टैक्स लगे हुए हैं वो, और जो भी जो भी नगरीय जो बिल्डिंग है, इमारतें हैं, म्यूनिसिपल की जो भी इमारतें और संपत्ति है, उनके ऊपर से जो किराया मिलता है, जैसे पं, नगर पंचायत की दुकानें हो गई, कोई और बिल्डिंग हो गई, कोई मैदान हो गया जो रेंट पे दे दिया, उनसे जो कमाई होती है वो सारी टैक्स में जाती है नगर पंचायत के पास। But most of the money comes from financial assistance from the state government in the form of grants and loans. लेकिन ज़्यादातर जो धन मिलता है, जो वित्तीय सहायता मिलती है नगर पंचायत को, वो है अनुदान और लोन के रूप में। Do you know octroi is a tax levied on goods entering a city. Octroi एक ऐसा कर है जो कि सामानों के ऊपर लगाया जाता है जो एक शहर में प्रवेश करते हैं। This day it has been abolished in Delhi, Haryana etcetera. इन दिनों इस टैक्स को हटा दिया गया है दिल्ली और हरियाणा आदि स्थानों से। Thank you.